नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल NEXT9NEWS में। मैं हूं आपके होस्ट एंड दोस्त प्रांशी राठौर। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पूरे देश भर में शोक की लहर दौड़ पड़ी है। दरअसल फिल्म इंडस्ट्री का हरदम जगमगाता हुआ एक सितारा हमेशा हमेशा के लिए हमसे दूर जा चुका है, लेकिन उनकी यादें हैं जो हमारे दिलों में बसी हुई हैं। उनकी यादों को देखकर हर किसी की आंखें नम हो रही हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं यहाँ पर हिंदी सिनेमा जगत में ट्रेजेडी किंग और the first Khan के नाम से मशहूर वेटरन एक्टर dilip kumar साहब के बारे में। लेजेंडरी एक्टर dilip kumar अब हमारे बीच नहीं है। बीते कल की सुबह 7:30 पर मुंबई के पीडी हिंदुजा हॉस्पिटल में dilip kumar ने अंतिम सांसें ली। 98 साल की उम्र में dilip kumar इस दुनिया को छोड़कर चले गए। सभी दुआएं मांग रहे थे कि dilip kumar 100 साल से भी ज्यादा जिए, लेकिन डॉक्टर्स की तमाम कोशिशों के बावजूद dilip kumar इस दुनिया को छोड़कर चले गए। dilip kumar की पत्नी दिग्गज अभिनेत्री saira bano अंदर से बुरी तरह से टूट चुकी हैं। saira bano की वो दर्द भरी स्थिति हर किसी की आंखों को नम कर रही है। dilip kumar आज हमारे बीच नहीं है, वहीं उनकी जिंदगी से जुड़े हुए कई राज खुल रहे हैं, उनकी जिंदगी से जुड़े हुए कई सच सामने आ रहे हैं। बताना चाहेंगे आप सभी को कि हाल ही में dilip kumar से जुड़ी एक और बड़ी खबर आई है, जिसे जानकर आप सभी की आंखें नम हो जाने वाली हैं। बात करेंगे यहाँ पर dilip kumar के एक अधूरे सपने के बारे में, जहां एक ओर dilip kumar ने अपनी खास पहचान बनाई एक एक्टर के तौर पर। dilip kumar ने एक्टर होने के साथ साथ अपनी पहचान बनाना चाहा था प्रोड्यूसर के तौर पर भी, लेकिन dilip kumar का सपना अधूरा का अधूरा रह गया। आइए जानते हैं dilip kumar के इस सपने के बारे में और क्या है एक और बड़ी खबर, ये भी बताते हैं आपको हमारी इस रिपोर्ट के जरिए। देखिए हमारी रिपोर्ट।
हिंदी सिनेमा जगत में ट्रेजेडी किंग dilip kumar ने कई बेहतरीन और सुपरहिट फिल्में दी। अपनी इन फिल्मों के ज़रिए दर्शकों को लंबे समय तक dilip kumar ने एंटरटेन किया। लंबे समय तक दर्शकों के दिलों पर उन्होंने राज किया।
वहीं dilip kumar, जिन्होंने अपनी शानदार एक्टिंग के साथ साथ अपनी बेहतरीन डायलॉग्स के ज़रिए भी फैंस को दीवाना कर रखा था। dilip kumar ने बतौर एक्टर अपनी खास पहचान बनाई, लेकिन उनका सपना था एक प्रोड्यूसर बनने का भी। जी हाँ, एक प्रोड्यूसर बनने का भी उन्होंने सपना देखा था। उनकी ख्वाहिश थी कि वह एक प्रोड्यूसर के तौर पर भी काम करें, लेकिन किस्मत से उनका ये सपना कभी पूरा नहीं हो पाया। बतौर निर्देशक dilip kumar ने 90 के दशक में एक फिल्म का निर्देशन किया। एक फिल्म उन्होंने बहुत ही क्रेज के साथ बनाई थी जिसका नाम था कलिंग, लेकिन ये फिल्म कभी भी रिलीज नहीं हो पाई। बता दें आपको कि इससे कुछ साल पहले दिग्गज अभिनेता राजेश खन्ना की भी बतौर निर्देशक फिल्म जय शिव शंकर भी आज तक रिलीज नहीं हुई है। वहीं ये कहना गलत नहीं होगा कि dilip kumar को हमेशा ही ये मलाल रहा कि उनकी फिल्म कलिंग कभी भी सिनेमाघरों तक नहीं पहुंच पाई और इस तरह से dilip kumar का निर्देशक बनने का सपना अधूरा का अधूरा रह गया। बता दें आपको कि साल 1992 में फिल्म कलिंग को dilip kumar ने लॉन्च किया था। इस फिल्म में गुजरे जमाने की मशहूर खूबसूरत अभिनेत्री मीनाक्षी शेषाद्रि, सुपरस्टार जैकी श्रॉफ, शिल्पा शिरोडकर, मशहूर अभिनेता राज बब्बर, राज किरण, किरण जुनेजा, राधा सेठ, अमितोज मान जैसे कलाकार भी शामिल थे। dilip kumar खुद इस फिल्म में एक अहम किरदार में थे और फिल्म का मुंबई में शानदार तरीके से मुहूर्त भी किया गया था। फिल्म की शूटिंग हुई, लेकिन प्रोड्यूसर सुधाकर बोकाडे के साथ मतभेद के साथ चलते फिल्म की शूटिंग अधूरी की अधूरी रह गई। एक और ये फिल्म बड़े पर्दे पर रिलीज तक नहीं हो पाई। तो वहीं बात की जाए इस फिल्म की स्टार कास्ट के बारे में, तो इस फिल्म के कई ऐसे स्टार हैं जो फिल्मी पर्दे से आज के समय में दूर हैं। ऐसे में देखा जाए तो अधूरी फिल्म भला कैसे दर्शकों तक पहुंचेगी। बता दें आपको कि इसी फिल्म की एक्ट्रेस जिन्होंने फिल्मी दुनिया में कई बेहतरीन और सुपरहिट फिल्मों में काम किया है, हम बात कर रहे हैं यहाँ पर शिल्पा शिरोडकर के बारे में। हाल ही में शिल्पा ने dilip kumar के निधन के बाद कलिंग के लॉन्च की तस्वीर को सोशल मीडिया पर शेयर किया है और अपने दर्द को उन्होंने छलकाया है इस पोस्ट को शेयर करते हुए।
जी हाँ दोस्तों, जानकारी के लिए आप सभी को बता दें कि शिल्पा शिरोडकर ने इस तरह से dilip kumar को याद किया है। वहीं बात की जाए dilip kumar के इस सपने के बारे में, तो इस फिल्म में dilip kumar ने अहम किरदार निभाया था। अहम किरदार में वह नजर आने वाले थे। उनका किरदार था जस्टिस कलिंग का किरदार, जो इंसाफ और परिवार के बीच एक लड़ाई लड़ता है। फिल्म में डायलॉग्स भी बेहतरीन थे, लेकिन dilip kumar ने बतौर निर्देशक फिल्म की शूटिंग बड़े ही मन से की थी। लेकिन शायद फिल्म की शूटिंग के दौरान कुछ आपसी मनमुटाव के चलते फिल्म को बीच में ही बंद करना पड़ा और dilip kumar का ये सपना अधूरा का अधूरा रह गया। लेकिन बाद में dilip kumar ने एक बार फिर से कोशिश की। बताना चाहेंगे आप सभी को कि बतौर प्रोड्यूसर dilip kumar ने फिर अपनी पत्नी saira bano के साथ एक भोजपुरी फिल्म का निर्माण किया। जी हाँ, फिल्म थी अब का बंजा सजनवा हमार, और इस फिल्म में पॉपुलर स्टार रवि किशन और एक्ट्रेस नगमा थी। लेकिन इस फिल्म की शूटिंग के दौरान dilip kumar और saira bano को काफ़ी उतार चढ़ाव का सामना भी करना पड़ा और इस तरह से dilip kumar का ये सपना सपना बनकर ही रह गया। dilip kumar अपनी इस ख्वाहिश को पूरा तक नहीं कर पाए। dilip kumar को हमेशा मलाल रहा कि उनकी फिल्म कलिंग कभी भी सिनेमा घरों तक नहीं पहुंच पाई। लेकिन जहां एक ओर dilip kumar इस दुनिया को अलविदा कहकर जा चुके हैं, तो वहीं अब खबर आ रही है कि इस फिल्म को निर्माता संगीता अहीर अब फिर से रिलीज़ करने के बारे में सोच रही हैं। शायद एक श्रद्धांजलि के तौर पर dilip kumar के लिए वह इस फिल्म को सिनेमाघर तक पहुंचाना चाहती हैं। लेकिन dilip kumar अब हमारे बीच नहीं हैं और उनका यह सपना पूरा करने की सोच रही हैं निर्माता संगीता अहीर। हालांकि देखा जाए तो ऐसा रिपोर्ट्स के मुताबिक दावा किया जा रहा है।
सो फ्रेंड्स, आप सभी ने देखा जाना हमारी इस रिपोर्ट के जरिए कि dilip kumar का वो सपना अधूरा का अधूरा रह गया। लेकिन अब खबरों के मुताबिक ये दावा किया जा रहा है कि उनके इस सपने को पूरा किया जाएगा। जी हाँ, ऐसा रिपोर्ट्स के मुताबिक दावा किया जा रहा है। dilip kumar आज हमारे बीच नहीं हैं, उनकी यादें हैं जो हमारे बीच जिंदा रह गई हैं, जिन्हें देखकर सभी की आंखें नम हो रही हैं। हमारे इस प्रोग्राम में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS और हमारे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।